पटना के दूसरे सबसे बड़े अस्पताल से ऐसा मामला सामने आया जिसके बाद हर कोई हैरान है। दरअसल NMCH अस्पताल पर परिजनों ने मृत व्यक्ति की आंख निकालने का गंभीर आरोप लगाया है। पटना सिटी के NMCH अस्पताल में उस वक्त हंगामा हो गया जब एक मृत युवक के परिजनों ने मौत के बाद आंख निकालने का अस्पताल प्रबंधन पर संगीन आरोप लगाया। हंगामा होता देख आलमगंज थाने की पुलिस मौके पर पहुंची और हंगामे को शांत कराया गया। फिर पुलिस मामले की जांच में जुट गई। परिजनों का कहना है कि अपराधियों ने इन्हें पहले गोली मारी और NMCH अस्पताल में 14 तारीख को भर्ती कराया गया। दिन में ऑपरेशन हुआ और रात में मौत हो गई। परिजनों ने पोस्टमार्टम के लिए सभी प्रयास किए, लेकिन रात होने के कारण पोस्टमार्टम नहीं हो पाया, जिसके कारण ICU में ही लाश को बेड पर छोड़ दिया गया। जब सुबह पोस्टमार्टम के लिए वार्ड में पहुंचे तो बायां आंख गायब है और पास में एक ब्लेड भी रखा हुआ है, जिसके बाद परिजन अस्पताल प्रबंधन पर आरोप लगा रहे हैं।
मेरा शक लग रहा है कि पार्टी से मिल के यहाँ का जो कंट्रोलर है, हम तो उन्हीं को न कहेंगे। यहाँ हो सकता है कि इसका आँख का बिजनेस भी चल रहा होगा देने का। 11 बजे तक अपना मेरे मरीज को सही देखे हैं। 11 बजे जाने के बाद सवेरे मेरा आदमी कह रहा है कि आँख निकला हुआ है। तो हम तो यहाँ के प्रबंधक हैं, यहाँ जो हेड
वहाँ ब्लेड भी रखा हुआ था।
है उन्हीं को ना कहेंगे। मेरा मरीज है जो ICU में है, तो वहाँ तो सारा जिम्मेदारी इनका है।
अब आप लोग क्या चाहते हैं?
हम उचित कार्रवाई चाहते हैं और जो भी दोषी हो उसको पूर्ण सजा मिले। जब तक दोषी को सजा नहीं मिलेगा मैं शांत नहीं बैठूंगा, चाहे इसमें मौत की मुझे हो जाए।
क्या नाम था मृतक का?
मृतक का फंटूस कुमार
आप कौन हो गए उनके?
जीजा हुए विजेंद्र प्रसाद।
क्या नाम हुआ आपका?
हम ही इलाज के दौरान हमेशा रह रहे थे और इलाज के दौरान रहने के वक्त सीरियस मेरा मरीज था, तब भी एक ही को रहने देते थे। दवा लाने के लिए मेरा ही जाना पड़ता था बाहर।
डॉक्टर के लिए भी आन जान इधर उधर करना पड़ता था, तब डॉक्टर आता।
हाँ, अब छोड़ के आते थे, लेकिन 5 बजे डेथ किया। उसके बाद में मैंने चाहा कि यहाँ से रिपोर्ट लेकर पोस्टमार्टम करा लूँ। इसके लिए मैं DM साहब से भी फ़ोन किया और ताकि मेरा मरीज पेशेंट्स के आदमी थे जो बहुत सीरियस में थे, इसलिए घर भेजाने के लिए सोचा कि रात में किस तरह सा पोस्टमार्टम हो जाए। मैंने बहुत अथक प्रयास किया कि पोस्टमार्टम इस समय हो जाए, लेकिन 9-10 बजे तक प्रयास करने के बाद बोले कि 10 बजे का बंद हो गया, घड़ी पोस्टमार्टम नहीं होगा। इसके बाद मैं हॉस्पिटल में कौन कि जो यहाँ के अथी अभी ओपी है ना, हाँ ओपी है, वो आए यहाँ पर, उनसे रात में कागज भी बनवाए।
ये बात कौन बोले आपको? ये बात बंद हो गया OT।
बोले कि सवेरे 10 बजे है तो सवेरे छोड़ देंगे 9 बजे। तो सारा जिम्मेदारी हम लोग को बाहर नहीं जाने, भीतर नहीं जाने देते थे। कुछ आदमी बाहर रहे।
तो सीसीटीवी तो लगा हुआ है वहाँ।
ओटी रूम था इसलिए हम जा भी नहीं पाए। तो यहाँ का प्रबंधक है या जो भी है उनको चेक करना काम है। हमको उचित चाहिए जो इसको किया है। तो हम तो यही सोचेंगे ना कि जो इसका मालिक है उसके मिली भगत से ये सब आँख का कारोबार चल रहा है यहाँ। ऐसी कोई साधारण चीज नहीं है किसी को आँख निकाल लेना आईसीयू में। और इसके साथ मुझे लग रहा है कि जो पार्टी मर्डर किया है, एफआईआर भी मेरा हिलसा थाना में है, तो केस को ख़राब करने के चलते आज कुछ अधीन बताए होंगे कि हम लिखे हैं कि गोली लगने से मौत हुआ है। यहाँ पोस्टमार्टम में जाएगा, आँख निकला हुआ है, आँख से मौत हुआ, गोली पेट में लगा हुआ था।
गोली गोली कहाँ लगा था?
जो मतलब कि जो किडनी का होता है उसमें टच किया, इसके चलते मौत हुआ।
ठीक।
24 घंटा इलाज भी हुआ, इलाज में ठीक ढंग से चल रहा था।
वहीं पुलिस का कहना है कि पूरे मामले की जांच की जा रही है।
लेकिन नालंदा के गोली लगने का मरीज NMCH में आए हुए था और इनकी मृत्यु लमसम 9 बजे रात्रि में हो गई थी। और परिजन का आरोप है कि रात में उनकी आंख को कोई निकाल दिया गया है। इसी संबंध में डॉक्टर के द्वारा, मेरे द्वारा सब चीज़, हर चीज़ का जांच कर रहे हैं। हम लोग प्रॉपर CCTV भी चेक कर रहे हैं, हर बिंदु पर जांच कर रहे हैं। देखने पर लगता है उनके आंख के साथ छेड़छाड़ हुआ है, आंख निकाला गया है। इस संबंध में डॉक्टर के द्वारा भी चेक किया जा रहा है, मेरे द्वारा भी CCTV की फुटेज की जाँच की जा रही है।
परिजन आरोप लगा रहे हैं सर, और बताया जा रहा है कि चूहे ने आँख खा लिया है, इस तरह का भी बात सामने आया है।
नहीं, परिजन ने आरोप नहीं लगाए हैं। डॉक्टर के द्वारा बताया गया है कि मरने के बाद जो छेड़छाड़ हुआ है चूहा के द्वारा हुआ है। ये प्रथम दृष्टया लगता है। हम लोग पूरा CCTV देख रहे हैं, हर बिंदु पर जांच कर रहे हैं।
सीसीटीवी में अभी तक क्या दिखा है?
CCTV अभी 1 बजे रात तक हम लोग देखे हैं कि 1 बजे रात तक इनके परिजन ही खुद अंदर बाहर कर रहे हैं और लोग भी जो मरीज पहले से उसमें हैं उनका भी मरीज देख रहे हैं कि अंदर है, और भी हम CCTV देख रहे हैं।
हालांकि अस्पताल में ये पहला ऐसा मामला सामने आया जिसने हर किसी को हैरान करके रख दिया है। अब देखना होगा कि जांच में क्या कुछ सामने आता है। पटना से राजेश झा की रिपोर्ट, बिहार तक।